हेलो फ्रेंट्स वैलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल मैं हो प्रिया फ्रेंट्स आज हमें डॉर मैट बनाना सेखेंगे आप इसको आसन के तोर पे भी यूज कर सकते हैं आपकी चुए से आप इसको कहां यूज करना चाहोगे और देखें देखने में बहुत ही सुन्द हम उनका होक लिया वाए नंबर में 11 नंबर का होके चलिए बनाना सुरू करते हैं देखें फ्रेंट्स सबसे पहले हम 50 चैन बनाएंगे इस तरह से पकड़ेंगे दागे को और देखें इस तरह से निकाल लेंगे और इसी तरह से एक बार और निकाल लेंगे और नीच वाले दागे को थोड़ा खीच लेंगे देखें हमारी एक चैन बन गई है दो तीन चार पांच छे साथ और इसी तरह से फ्रेंट्स पचाच चैन बनाके फिर मैं आपको दिखाती हूं देखें फ्रेंट्स मैंने 50 चैन बना लिए देखें बल लेंगे और यहां से हम देखें से 5 हमाज चैन स्किप कर देंगे 1 2 3 4 5 और हमारी छटी चैन इसमें अपना हुग डालेंगे और यहां पर हमें एक डबल क्रोशे बना देंगे और इसी तरह से देखें नेक्स चैन में भी एक बार बनाएंगे दो और अगली चैन में भी एक बार बना देंगे देखें फ्रेंट से हमारी तीन डबल क्रोशे बन गए तीन बनाने के बाद हमें एक चैन का गैप देना है उपर और नीचे से एक चैन स्किप करेंगे और next वाले चैन में एक double crochet से बनाएंगे देखिए इसी तरह से हम दो और बना लेंगे अलग-अलग चैन में से देखिए 3-3 हो गए हमारे 3 double crochet से बनाए एक चैन का gap दिया फिर 3 हमने double crochet से बनाए और फिर से एक चैन का gap देंगे और नीचे से एक चैन स्किप करेंगे और नेक्स्ट वाली चैन में डबल क्रोस्य बनाएंगे एक दो तीन एक चैन का गैप देंगे देखें फ्रेंड्स उच इस तरह से हमारा बार का रहा है तीन डबल क्रोस्य बनाएंगे एक चैन का गैप दिया और नीचे भी हमने एक एक चैन छोड़िये और इसी तरह से रो कम्प्लिट कर लेंगे देखें फ्रेंड्स मैं बरके लास्ट में आ गई हूँ और देखें इस तरह से हमारे सैट आएं जो हमने ये तीन तीन डबल क्रोस्य बनाएंगे ये हमारे ग्यारा सैट आएंगे तेखें वन टू थ्री फॉर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टैन इलेवन अब एक चैन हमने ले लिया और नीचे से एक चैन स्किप करेंगे और जो लास्ट वाली चैन है उसमें एक डबल क्रोस्य बनाएंगे देखें एक डबल क्रोस्य बना दिया अब फ्रेंड्स हमें अपना बरक इस तरह से पकड़ना है और जो हमारे यह वाला डबल क्रोसी है, लास्ट वाला है, यहाँ पर हमें एक बास लिवी स्टिच करेंगे, इस तरह से, और थ्री चैनल लेंगे, वन, टू, थ्री, यह हमारे एक डबल क्रोसी अकाउंट होगा, और दो डबल क्रोसी और बनाएंगे, इसी जगह डालके, सेम जगह में, एक, दो, देखिए, तीन डबल क्रोसी हो गए हमारे, एक, दो, तीन, तीन बनाने के बाद हमें तीन चैनल का गैप देना है, एक, दो, तीन, और सेम जगह डालके, तीन डबल क्रोसी और बना देंगे, वन, टू, थ्री, देखिए, कुछ इस तरह से आएगा, अब एक चैनल का गैप देंगे, और जो नेक्स्ट वाली चैनल का देखिए, एक चैनल का इस स्पेस है, यहाँ पर हम तीन डबल क्रोसी बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर एक चैनल का गैप देंगे, और जो एक चैनल का गैप है हमारा स्पेस है, वहाँ पर फिर से तीन बार डबल क्रोसी बनाएंगे, एक, दो, तीन, और इसी तरह से फ्रेंट्स, एक चैनल के स्पेस में हमें तीन तीन डबल क्रोसी बनाते वे रो कंप्लेट करनी है, देखिए फ्रेंट्स, लास्ट में आके भी देखिए, एक चैन हमने ले लिए, और लास्ट में जो हमारा ये स्पेस है, यहाँ पर हम पहले तीन डबल क्रोसी बनाएंगे, वन, टू, थ्री, थ्री बनाने के बाद हमें थ्री चैनल लेनी है, वन, टू, थ्री, तीन डबल क्रोसी बनाएंगे, तीन चैनल हमने लिए, और स्यम जगा डालके तीन डबल क्रोसी और बना देंगे, वन, टू, थ्री, देखिये, अब फिर से देखिये फ्रेंट, समय तीन चैनल लेनी है, एक, दो, तीन, तीन चैनल लेने के बाद इसी जगा पे, सेम जगा पे, तीन डबल क्रोसी और बनाएंगे, एक, दो, तीन, देखिये, पहले हमने देखिये, यहाँ पे तीन डबल क्रोसी बनाएंगे, फिर तीन डबल क्रोसी और सेम जगा डालके फिर से हमने तीन डबल क्रोसी बना दिये, अब एक चैन का गैब देंगे और जो हमारा एक चैन का स्पेस है यहाँ पर हम तीन डबल क्रोसी बनाएंगे एक दो तीन एक चैन का गैब देंगे और इसी तरह से फ्रेंड देखे एक एक चैन के स्पेस में हमें तीन तीन डबल क्रोसी बनाने है और बीच में एक-एक chain का हमें gap देना है और बनाते वें यहां तक पोचिंगे friends दिखे friends लास्त में आगए बनाते वें अब दिखे जो हमारा यहां यह वाला लाश्ट वाला इस्पेज है यहां पर भी हम तीन डवल क्रोसे बना देंगे एक दो तीन तीन डबी क्रसिए बनाने के बाद हमें तीन चैन लेनी है एक तो तीन तीन हैं और जो हमारी यहां के देखे यह थर्ठ चैन है एक दो तीन थर्ठ चैन में अपना हुग डालकर इसे जोइंट कर देंगे पीछ वाले लूप में से निकाल देंगे देखे हमारे कॉर्नर बन गए अब यहाँ पर सिल्वी स्टिच करते वे धागे को कट कर देंगे देखे अब धागा कट कर देंगे और हमारे तीन रों कम्प्लिट हो गई है एक, दो, तीन देखे फ्रेंट्स मैंने तीन चैन की स्पेस में अपना दूसरा कलर का धागा जोइन कर लिया है अब यहाँ पर हम थ्री चैन लेंगे वान, टू, त्री और यहाँ पर हम दो डबिल क्रोस यो और बनाएंगे एक, दो अब यह हमारे तीन डबिल क्रोस यो गए एक, दो, तीन अब हमें तीन चैन लेनी है एक, दो, तीन और सेम जगह डालके तीन और डबिल क्रोस यो बनादेंगे एक, दो, तीन एक चैन लेंगे और एक चैन के स्पेस में तीन डबिल क्रोस से बनाएंगे एक, दो, तीन एक चैन का गैप देंगे और देखिए, फ्रेंट्स, बनाते वे हम यहाँ तक आजेंगे देखिए, फ्रेंट्स, बनाते वे हम यहाँ तक आगए अब लास्ट में आके देखिए एक चैन ले लेंगे और तीन चैन का गैप यहाँ पर देखिए पहले हम तीन डबल क्रोशी बनाएंगे वान टू त्री तीन चैनल लेंगे एक, दो, तीन और सेम जगह डालके तीन डबल क्रोशी और बना देंगे एक दो तीन देखिया हमारा को ना निकल रहा है एक चैनल का ग्याप देंगे और देखिये यहाँ पर तीन चैनल का ग्याप है यहाँ पर हम तीन बार डबल क्रोशी बनाएंगे पहले एक दो तीन फिर तीन चैनल का ग्याप देंगे एक, दो तीन और सेम जगह डालके तिन और डवल करो से बनाएंगे एक दो थिन एक चैन का गैप देंगे देखिए हमारे को बना निकला लाए दर की साइड का पी निकल गया है और इदर की साइड का पी निकल गया है एक चैन ले लिए और देखे एक चैन के स्पेस में हमें तीन और डबल क्रसे बनाने एक दो तीन एक चैन का गैब देंगे और इसी तरह से बनाते वे फ्रेंट्स हमें यहाद तक आजेंगे लास्ट वाले तक देखे फ्रेंट्स मैंने लास्ट में बना दिया है एक चैन का गैब देंगे और जो हमारी तीन चैन का गैब है वहाँ पर हम पहले तीन डबल क्रसे बनाएंगे एक दो तीन तीन चैन लेंगे और सेम जगा डालके तीन डबल क्रसे और बनाएंगे एक दो तीन और एक चैन का गैब देंगे और जो हमारी थर्ड चैन है उसमें लाके से ज्वेंट कर देंगे राउंड को पीछ वाले लूप में से निकाल देंगे और अपना धागा देखे इसलिप चैन लेते वे तीन चैन के स्पेस में ले जाएंगे धागे को और एक चैन लेके धागा कट करेंगे देखे इससे हमारा धाग यह मजबूत हो जाता है खुलने का चांसरी रहता है देखे फ्रेंट्स तीन चैन के स्पेस में मैं अपना दूसरा धागा जोइन कर लिया है अब थ्री चैन लेंगे हापे हम वन टू थ्री यह हमारा एक डबल क्रोसे अकाउंट होगा और दो डबल क्रोसे और बनाएंगे हापे हम एक दो तीन हो गए हमारे तीन चैन लेंगे एक दो तीन और सेम जगह डालके तीन डबल क्रोसे और बनाएंगे एक दो तीन एक चैन का गैप देंगे और एक चैन के स्पेस में हम देखे तीन तीन डबल क्रोसे बनाएंगे और फ्रेंट्स यहां आके हमें फिर से तीन डबल क्रोशी है तीन चैन और तीन डबल क्रोशी बनाने और एक चैन के स्पेस में देखिए यहां पर हमें तीन डबल क्रोशी बनाने और इसी तरह से हम रो कंप्लीट कर लेंगे देखे फ्रेंड्स वर्ग के लाश्ट माखे से जोइंड कर देंगे जो हमारी थर्ड चैन है पीछ वले लूप में से निकाल देंगे देखे हमारी फर्स्ट रूई एक अम्ट्रीट हो गई है इस कलर से अब धागे को हम तीन चैन के स्पेस में लेके जाएंगे स्लिप स्टिच करते हुए देखे धागा लेंगे और पीछ वाले लूप में से निकाल देंगे अब थरी चैन लेंगे हम वान टू थ्री और यहीं पे हम दो डबल क्रोशी और बनाएंगे एक तो तीन डबल क्रोशी होगे तीन चैन और सेम जगह डालके तीन डबल क्रोशी और बनाएंगे एक दो तीन एक चैन लेंगे और एक चैन के स्पेस में हमें तीन बार डबल क्रोशी बनाने एक दो तीन देखे फ्रेंट्स कोर्नर के उपर हमारा कोर्नर बनता जा रहा है और इसी तरह से देखे फ्रेंट्स यहां आएंगे कोर्नर पे यहां पे हमें तीन डबल क्रोशी है तीन चैन और तीन डबल क्रोशी लेंए और इधर आके देखिए जहां हमारे एक एक चैनल का गया पर देखिए यहां पर हम तीन डबल क्रोश से बनाएंगे और इसी तरह से देखिए हम पांच रो और कम्प्लेट कर लेंगे यह हमारी देखिए दूसरी रो इस्टाड हो गई है और मैं चार रो और बना लूँगी तो इसको मिला कि हमारी यह टोटल छे रो हो जाएगी इस कलर से मैं पांच रों कम्प्लेट करके फिर आपको दिखाती हूँ देखे फ्रेंड्स मैंने गरे कलर से छे रों कम्प्लेट कर लिए सेम पिटन बनाते वे देखे 1, 2, 3, 4, 5, 6 और देखने में हमारा कुछ इस तरह से लग रहा है अब अपने यलो कलर का धागा जोइन करेंगे देखे 3 चैनल के स्पेस में और यहाँ पर 3 चैनल लेंगे 1, 2, 3 यह हमारा एक डबल क्रोस्य बन गया और दो डबल क्रोस्य और बनाएंगे एक दो देखे 3 डबल क्रोस्य हो गए अब तीन चैनल लेनी है हमें एक, दो, तीन तीन चैनल लेने के बाद सेम जगह डालके तीन डबल क्रोसी और बनाएंगे वान टू त्री एक चैनल लेंगे गैप के लिए और एक चैनल के स्पेस में तीन डबल क्रोसी बनाएंगे एक दो तीन एक चैनल और एक चैनल के स्पेस में तीन डबल क्रोसी है एक दो तीन एक चैनल का गैप देंगे और देखे फ्रेंट देखने में कुछ ऐसा लगेगा हमारा बर्त और इसी तरह से देखिए यहाँ पे तीन चैनल के स्पेस में आके तीन डबल क्रोस ही है, तीन चैन और तीन डबल क्रोस ही बनाएंगे और एक एक चैन के स्पेस में हमें तीन तीन डबल क्रोस ही बनाने है और बीच में हमें एक एक चैन का गैप देना है फ्रेंट्स और इसी तरह से बनाते हुए मैं दो रो कंप्लिट कर लूँगे yellow color से देखे, last mikä से joint कर देंगे दो रो हमारी complete हो गई है एक, तो, थर चैंन में डालके slip chances से joint कर देंगे और अपना दहागा 3 चैंन के space में लेकि जाएंगे और एक चैन लेके दागे को कट करेंगे देखे फ्रेंड्स मैंने तीन चैन की स्प्रेस में अपना परपल कलर का दागे जोइंट कर दिया है अब यहाँ पर हम थिरी चैन लेंगे वान टू थिरी यह हमारे एक डबल क्रेसे बन गया दो और बनाएंगे हम सेम जगह डालके एक दो तीन डबल क्रेसे बन गए हमारे फर्स्ट आले को मिलाके अब थिरी चैन लेंगे एक दो तीन और सेम जगह डालके तीन डबल क्रेसे और बनाएंगे एक दो तीन एक चैन लेंगे और जहां पर हमारी एक चैन का गया पर हमें तीन डबल क्रेसे बनाने हैं एक दो तीन एक चैन का गया पर देंगे और जहां हमारी एक चैन है वहाँ पर हमें तीन डबल क्रेसे बनाने हैं एक दो तीन एक चैन का गया पर देंगे और देखे फ्रेंट्स सेम हमें वैसे ही बनाना जैसे हम बनाते वह आ रहे हैं कोई इसमें हमें चेंज ही नहीं करना है एक एक चैन के स्पेस में हमें तीन तीन डबल क्रेसे बनाने है और बीच में हमें एक एक चैन का गया प देना है फ्रेंट्स और देखे, कॉर्णर में आके हमें फिर से तीन डबल क्रोशी, तीन चैन और तीन डबल क्रोशी बनाने और सेम पैटन फोलो करते में मैं ये रो कम्प्लिट कर लूँगी उसके बाद देखे फिर मैं यलो कलर से एक रो बनाऊंगी और फिर मैं ग्रे कलर से एक रो बनाऊंगी तीन रो कम्प्रेट कर लेंगे फ्रेंड्स देखे फ्रेंड्स मैंने तीन रो कम्प्रेट कर लिए परपल येलो और ग्रे कलर से अब अपना परपल धागा लेंगे और इसके किनारी बनाएंगे border बनाना है हमें इसका देखिए यहां से धागा जोइन लूप बना लेंगे और लूप को हम hook में रहने देंगे और यहां पर डाल के एक single crochet बनाएंगे देखिए दो लूपे दो में से एक कर देंगे तो यह हमारे एक single crochet बन जाएगा अब हमें 3 चैनल लेनी है 1, 2, 3 यह हमारा एक डबल क्रोसिय काउंट होगा पहले हमने एक सिगनल क्रोसिय बनाया है और फिर उसके बाद हमने 3 चैनल ले है और सेम जगह पे डालके 3 डबल क्रोसिय और बनाएंगे एक, दो, तीन देखे चार हो जाएंगे हमारे डबल क्रोशी है जो हमने स्टार्टिंग में तीन चैनल लिए उसको मिलाके अब जो हमारे यहां पर देखे तीन चैनल का स्पेस है यहां पर हमें एक सिंगल क्रोशी से इसे जोइंट कर देंगे दीखिये बल नहीं लेना है हमें हुक पे यहां उक डालेंगे धागा पिक कर के लाएंगे और दो लूपे दो में से एक कर देंगे इस तरह से अब हमें थी चैन लेनी है वन टू थी यह हमार एक डबल क्रोश से कौंट होगा तीन डबल क्रोशी और बनाएंगे एक दो तीन और फर्स्ट राले को मिलाके चार डबल क्रोशी हो जाएंगे हमारे चार बनाने के बाद जो हमारा एक चैन का इस पेस ही यहाँ पे हमें एक सिंगल क्रोशी से जोइंट कर देंगे दो लूपे दो में से एक करेंगे देखिए कुछ ऐसा आएगा हमारा अबर अब जब हम सिंगल क्रोश है बना लेते हैं तो उसके बाद थ्री चैनल लेनी है हमें वन टू थ्री और तीन डवल क्रोश है और बनाएगी है आपी एक दो तीन फिर नेक्स्ट जो हमारे एक चैनल के स्पेस है यहाँ पर हम एक सिंगल क्रोश से इसे जोइंट कर देंगे देखिए हमारा बोडर बन जाएगा कुछ इस तरह से थ्री चैन और थ्री डवल क्रोश है बनाएगे है यहाँ पर वन टू थ्री और एक चैन के स्पेस में सिंगल क्रोश से बना देंगे दो लूपे दो में से एक करेंगे देखिए इस तरह से आएगा हमारा बोडर देखने में बहुत ही सुन्दर लग रहा है फ्रेंट से हमारा और इसे पैटन को फॉलो करते वे रो कंप्लेट कर लेंगे देखिए फ्रेंट्स वरके लास्ट मा के से हम ज्योंट कर देंगे देखिए चार डवल क्रोश से बना दिए हमने अब जो इस टार्टिंग में देखिए हमने यहाँ पर सिंगल क्रोश या बनाये था अब पहले फिर उसके बाद हमने तीन चैन ली थी देखिए सिंगल ट्रोशे की चैन में डालेंगे होग को देखिए यहां पर होग डालके दागा पिक करेंगे और पीछवाले लूप में से निकाल देंगे और एक चैनने के दागे को कट करेंगे देखे फ्रेंट्स मैंने धागा कट कर दिया है अब हमारा डॉर मैट बनके बिल्कुल तयार है और देखे देखने में बहुत ही सुन्दा लग रहा है और इसका बोडर भी बहुत ही प्यार है और फ्रेंट्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगए हो तो लाइक करेगा और फ्रेंट्स अगर करेगा थैंक्यू फ्रेंट्स